हाँ तो गाइस, जो आज का वीडियो है इसमें हम ये देखेंगे आपके Production_Technology के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज, ठीक है। तो इसमें हम लगभग 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बार बार ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन सभी क्वेश्चंस को अगर आप लोग सॉल्व कर लेते हैं तो आपका कम से कम 35 प्लस तो आपके मार्क्स आ ही जाएंगे, ठीक है। अगर 100% सही आप लोग करके आते हैं एग्जाम में तो आपका 35 प्लस मार्क्स आ जाएगा। तो जो कुछ भी क्वेश्चन है इन सबको हम बारी बारी से क्रम क्रम से लिखते हुए चलेंगे, सीरीज सीरियल वाइज आप लोग नोट डाउन करते हुए चलेगा। और एक बात और, हमारी बातों को थोड़ा ध्यान से सुनिएगा कि हम ये बताते हुए चलते हैं आपको कि किस क्वेश्चन से न्यूमेरिकल पूछे जा सकते हैं, किस टॉपिक से, तो उन सभी बातों को भी थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, तभी आप लोग अच्छा मार्क्स प्राप्त कर पाएंगे, ठीक है। इसके पहले हमने आपको ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग एंड IMED का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज दे दिया है, उसको आप लोग सॉल्व करते रहें। एग्जाम आपका नज़दीक आ गया है, किसी भी प्रकार के कन्फ्यूज़न में ना पड़ें। एग्जाम टलता है या नहीं टलता है वो तो बात की बात है, बट पहले आप लोग अपनी तैयारी पे ध्यान दीजिए विशेष तौर पे, उसके बाद ही जो कुछ होगा वो तो बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल नोटिस आपकी आएगी ही आएगी, ठीक है। तो चलिए हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल लेते हैं, देखते हैं आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज में। तो यहाँ पे आप लोग अपने बुक्स से ओपन कर लीजिएगा, जिस भी चैप्टर में होगा आप क्वेश्चन ढूंढ कर उसको सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे सबसे फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि आपकी जो लेथ मशीन होती है, ध्यान से सुनिए, आपकी जो लेथ मशीन होती है यह क्या होती है, लेथ मशीन आपकी क्या होती है, इसका क्या क्या कार्य हो सकता है, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है इसके पार्ट्स कौन कौन से होते हैं, इसके पार्ट्स का नाम लिखने के लिए आपसे पूछा जा सकता है, इसका क्या क्या कार्य होता है, यह होती क्या है, इसकी क्या क्या विशेषता होती है। ध्यान से सुनिए, लेथ मशीन क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, इसकी क्या विशेषता होती है, इसके मेन पार्ट्स कौन कौन से हैं, और ये तो हो गया। इसके साथ ही साथ इसमें कौन कौन से कटिंग टूल यूज किए जाते हैं, ध्यान से सुन लीजिए, इसमें कौन कौन से कटिंग टूल आपके यूज किए जाते हैं, ये इतने क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं आपके, ठीक है। 5 नंबर में सबसे फर्स्ट लेथ मशीन क्या होती है, इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, इसकी क्या विशेषता होती है, इसमें कितने कटिंग टूल यूज किए जाते हैं, कितने प्रकार के, और इस, इसमें कौन-कौन सी विधि प्रयोग की जाती है। तो इतने क्वेश्चन आपके एक टॉपिक से अर्थात लेथ मशीन से पूछे जा सकते हैं। सो आप लोग इस लेथ मशीन को पूरा अच्छे प्रकार से पढ़ लीजिएगा, और इतने टॉपिक में से हर साल आपका 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है ओनली लेथ मशीन से, ठीक है। तो इसको आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसी में है आपका question number second. Question number second आपसे कहता है कि टरेट एंड कैपेस्टन लेथ। देखिए आपका एक होता है टरेट, क्या होता है आपका टरेट होता है, और दूसरा होता है कैपेस्टन लेथ। ये जो होते हैं लेथ की मेथड होती हैं, ठीक। तो ये क्या होते हैं, इनमें डिफरेंस आपसे पूछा जा सकता है, और आपका इन दोनों में अंतर क्या होता है इनको समझाइए, इस टाइप से आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, ठीक है। ये हो क्या। इसके बाद आपका और क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन को हमने इंपॉर्टेंट सीरीज में रखा है, फीड एंड कट। ध्यान से सुनिए, फीड एंड कट मतलब डेप्थ ऑफ कट जो भी होता है, इससे आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और यहाँ से आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ध्यान से सुन लीजिए, यहाँ से आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी पूछा जाता है feed and depth of cut से। सो इस टॉपिक को अच्छी प्रकार से पढ़िएगा, यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो शेपर मशीन होती है या आपकी जो प्लेनर मशीन होती है, जो शेपर मशीन होती है या आपकी प्लेनर मशीन होती है, उसकी क्विक रिटर्न मैकेनिज्म क्या है, ठीक, उसकी क्विक रिटर्न मैकेनिज्म क्या होता है, इसको आपको समझाना रहता है। या क्वेश्चन पिछले बार भी आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है, सो आप लोग इसको भी अच्छी प्रकार से नोट डाउन करके समझ लीजिएगा और डिस्क्राइब भी आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि आपकी जो मिलिंग मशीन होती है, ध्यान से सुनिए, आपकी एक होती है मिलिंग मशीन। सबसे पहले पूछ लिया जाएगा कि मिलिंग मशीन क्या होती है, ठीक, मिलिंग मशीन क्या होती है, इसके कितने टाइप्स होते हैं, ठीक, मिलिंग मशीन क्या होती है, कितना इसका टाइप्स होता है, आपका जो अप मिलिंग होता है या आपका जो डाउन मिलिंग होता है, किसी का एक का कह देगा फिगर से डिस्क्राइब कीजिए, ठीक है। तो मिलिंग मशीन के बारे में टोटल पढ़ लीजिएगा, कितने प्रकार की होती है। मेन बात होती है आप लोग फिगर ज़रूर बनाइएगा। इस चैप्टर, इस बुक में अगर, इस सब्जेक्ट में अगर आपको नंबर पाना है तो सभी टॉपिक्स में आपको फिगर ज़रूर बनाना है। जिस भी टॉपिक में अगर आपको फिगर है, सिलेबस में, बुक्स में है, तो उसको फिगर आप लोग ज़रूर बनाएंगे, तभी यहाँ से अच्छा नंबर आप गेन कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया मिलिंग मशीन क्या होती है, इसके बारे में टोटल आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। बार बार यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा जाता है मिलिंग मशीन से, फिगर सहित आपको सचित्र वर्णन करना रहता है, इसको देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि आपका जो वर्क होल्डिंग डिवाइस, जैसे कि वर्किंग होल्डिंग डिवाइस क्या होती है, ठीक, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपका कि वर्क होल्डिंग डिवाइसेस क्या होती हैं, ठीक है। जैसे आपका बिल्डिंग वगैरह किया जाता है तो उसमें कौन-कौन से डिवाइस यूज किए जाते हैं उसको पकड़ने के लिए, उसके सारे इंस्ट्रूमेंट्स को, तो इसमें पूछा जा सकता है कि वर्क होल्डिंग डिवाइसेस क्या होती हैं। और आपसे हमने फिर एक बार फिर बता दे रहे हैं, आपका जो speed and depth of cut होता है, speed and depth of cut जो होता है, यहाँ से आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्या पूछा जा सकता है आपका, यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको भी आप लोग अच्छी प्रकार से समझ लीजिएगा, ठीक है। इसी क्रम में आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा। जैसे कि आपसे ये पूछा जाएगा जो शेपर और प्लेनर मशीनें होती हैं उसमें आर्बर, उसमें आर्बर एंड एडाप्टर, आर्बर एवं एडाप्टर को आपको समझाना है जो शेपर या प्लेनर मशीन में लगी होती हैं। रैम क्या होता है उसमें, रैम हेड क्या होता है, मतलब ये जो होते हैं सभी पार्ट्स ही हैं मशीन के, ठीक है। शेपर के पार्ट्स हैं, प्लेनर के पार्ट्स हैं, तो ये क्या काम करते हैं इसी को आपको समझाना रहेगा। तो आर्बर एंड एडाप्टर को आपको बताना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि ड्रिलिंग मशीन क्या होती है, ये शायद आपका नया चैप्टर भी है। आपकी ड्रिलिंग मशीन क्या होती है, इसके क्या प्रिंसिपल हैं, ठीक, ड्रिलिंग मशीन क्या होती है, इसके क्या प्रिंसिपल्स हैं, इसको समझा देना है।
साथ ही साथ इसका जो टाइप्स है, इसकी जो टाइप्स होती हैं उसको भी लिख देना है। इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, इसके क्या क्या लक्षण होते हैं, क्या क्या इसके गुण होते हैं ड्रिलिंग मशीन के, इसको आपको लिख लेना है, ठीक है। इतने क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछे जा सकते हैं ड्रिलिंग मशीन से, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ और ये पूछा जा सकता है कि आपकी जो मैंड्रिल ड्रिलिंग होती है, आपकी एक होती है मैंड्रिल, ठीक। मैंड्रिल जो होती है आ, उससे ड्रिलिंग मशीन पे जो क्रियाएं की जाती हैं वो कौन कौन सी होती हैं, ठीक। अर्थात सीधे आप लोग लिख लीजिए मैंड्रिल क्रिया क्या होती है, मैंड्रिल क्रिया क्या होती है, इसको आप लोग डिफाइन कर सकते हैं, ठीक। और आपका एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि जो आपकी मिलिंग मशीन होती है उस पर जो साधारण इंडेक्सिंग बनाई जाती है वो कैसे बनाई जाती है। तो आप लोग जब बुक्स वगैरह ओपन करेंगे तो वहाँ ये सभी क्वेश्चन मिलेंगे। लेकिन हम आपसे एक बात और करना चाहते हैं, अगर आपसे पूछा जाए मिलिंग मशीन पर साधारण इंडेक्सिंग कैसे बनाते हैं, अगर आपको नहीं आता है तो आप मिलिंग मशीन के बारे में जो कुछ भी लिखे हुए हैं उन सबको ज़रूर लिख दें। हो सकता है उससे एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर दे दे, एक दो नंबर ज़रूर दे दे। छोड़ कर आएंगे तो जीरो नंबर पाएंगे, कुछ लिख के आएंगे तो हो सकता है एक दो नंबर आपको मिल जाए। तो इतने क्वेश्चन आपके हो गए। आगे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है उसको देखते हैं। आगे आपका शेपर एंड प्लेनर के बारे में पूछा जाएगा। जैसे कि आपसे पूछ लेगा कि शेपर मशीन क्या होती है, आपसे पूछ लीजिएगा शेपर क्या होता है, या आपका ये पूछ लेता है कि प्लेनर क्या होता है। शेपर या प्लेनर मशीन्स क्या होती हैं, इसको आपको चित्र सहित समझाना है। शेपर या प्लेनर मशीन क्या होती हैं, इनको आपको चित्र सहित समझाना है, ठीक है। चित्र सहित आपको टोटल समझाना है और इनके जो पार्ट्स होते हैं, इनके जो पार्ट्स हैं उसको भी लिखना है, इनके क्या क्या उपयोग हैं। देखिए दो दो तीन तीन लाइन के सब उपयोग हैं, इन सबको भी आपको टोटल कंप्लीट कर लेना है, कैसे वर्क करते हैं। हम आपसे कहते हैं अगर आप लोग शेपर या प्लेनर मशीन का अगर अच्छी प्रकार से आप लोग फिगर बना लेंगे तो आप लोग आसानी से इसके सभी पार्ट्स का नाम ऑटोमेटिक आपके याद हो जाएगा, ठीक। फिगर एक तो फिगर बन जाएगा, दूसरा इसका पार्ट्स का नाम याद हो जाएगा। जब पार्ट्स का नाम या-, याद हो जाएगा तो आपको सीधे सीधे इसमें पता चल जाएगा कि रैम किस प्रकार से मूवमेंट करता है। तो सीधे सीधे आप इसका वर्किंग भी आसानी से लिख सकते हैं। सबसे पहले इसमें क्या रैम हेड लगा होता है, क्या लगा होता है, आप इसका सीधा डिफाइन कर सकते हैं। तो मेन इंपॉर्टेंट बात है आप लोग फिगर बनाना समझें, उसके पार्ट्स का नाम आपको आसानी से पता चल जाएगा, ठीक। तो ये हो क्या। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि ब्रोचिंग क्या होता है। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा ब्रोचिंग क्या होता है, ठीक। तो ब्रोचिंग क्या होता है, इसका हम लोग नामकरण कैसे करते हैं, कैसे हम जानेंगे कि यह ब्रोचिंग की क्रिया हो रही है और इसके कितने टाइप्स हैं, इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे और पूछा जा सकता है, लाइक टिप्पणी पूछने, टिप्पणी टाइप की क्वेश्चन। तो पूछ लेगा आपसे बोरिंग हेड क्या होते हैं। पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था बोरिंग हेड क्या होता है, ठीक। आपसे पूछ ले जा, पूछ लिया जाएगा बोरिंग बार क्या होता है, इन सबको भी आप लोग नोट कीजिए। बोरिंग हेड, बोरिंग बार। आपका पूछ लेगा बॉन्ड क्या होता है, ठीक। आपसे पूछ लेगा कि बोरिंग टूल क्या होता है।
इतने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये सभी टिप्पणी वाले क्वेश्चन हैं और बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। Boring head, boring bar, bond, boring tool, ये सब क्या होते हैं, तो इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा और अच्छे प्रकार से पढ़ लीजिएगा। टिप्पणी वाले क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ से ये पूछा जा सकता है कि जिग एंड फिक्सचर्स क्या होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार आपसे पूछा जाता है जिग एंड फिक्सचर्स के बारे में। क्या है? जिग एंड फिक्सचर्स के बारे में ये क्या होते हैं, ठीक है। इनका चित्र बनाना आप लोग ज़रूर सीख लीजिएगा, इनका चित्र आप लोग ज़रूर बनाइएगा। इन दोनों में आपका डिफरेंस पूछा जाता है कि जिग और फिक्सचर्स क्या होते हैं, इनमें मेन डिफरेंस क्या है, इसको आपको डिफाइन करना रहता है, ठीक है। इसका इम्पोर्टेंस क्या होता है, ठीक, इसका इम्पोर्टेंस क्या होता है, इसको ज़रूर आप लोग बनाइएगा और लिखिएगा भी, ठीक है। इम्पोर्टेंस क्या है, डिफरेंस क्या है, इसका चित्र सहित बनाना है। टाइप्स भी आप लोग थोड़ा पढ़ लीजिएगा, हो सकता है कि जिग का टाइप पूछ ले या पिक्चर्स का टाइप पूछ ले, तो जिससे आपको कोई दिक्कत ना आए। तो हम एक टॉपिक बता रहे हैं, इससे कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है ये हम आपको बता रहे हैं, सो आप लोग ध्यान से अच्छे प्रकार से ज़रूर सुनिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि कटिंग फ्लूइड क्या होते हैं, ठीक। कटिंग फ्लूइड भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि आपका कटिंग फ्लूइड क्या होता है, कटिंग फ्लूइड आपके होते क्या हैं, ये मतलब इसका टाइप्स क्या क्या होता है, कटिंग फ्लूइड क्या होता है, इसका टाइप्स क्या होता है। और कभी-कभी ये पूछ लेता है जैसे कटिंग फ्लूइड और लुब्रिकेंट, देखिए cutting fluid and lubricant, cutting fluid and lubricant में आपका अंतर पूछा जा सकता है कि इन दोनों में मेन डिफरेंस क्या होता है, तो इसको भी आपको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। और इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं कुछ, इसके क्या क्या गुण होते हैं कटिंग फ्लूइड की, इसको भी आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। और इसी टॉपिक से और एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मशीनों पे जो हम लोग लुब्रिकेशन मेथड करते हैं वो कैसे करते हैं, मतलब मशीनों पे जो हम लोग लुब्रिकेशन मेथड प्रोसेस अप्लाई करते हैं वो किस प्रकार से करते हैं, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। सो इसको भी आप लोग आसानी से देख लीजिएगा, किसी मशीन पे हम लोग लुब्रिकेशन मेथड कैसे अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो आपका लगभग तीन चार पाँच चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है आपका ग्राइंडिंग वाले चैप्टर से, कहाँ से ग्राइंडिंग, कि आपका मेन होता है अपघर्षक क्या होता है, मतलब आपका ग्राइंडिंग क्या होता है, ठीक है, ग्राइंडिंग क्या होता है। और यहाँ से दो तीन टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, इसके टाइप्स क्या होते हैं। और टाइप्स में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है वो पूछा जाता है surface grinding and centreless. क्या पूछा जाता है आपसे? सरफेस एंड सेंटरलेस, ठीक है। सरफेस एंड सेंटरलेस बार बार पूछा जाता है, लेकिन आपसे कभी कभी एग्जाम में पूछ लेता है सिलेंड्रिकल ग्राइंडनेस, ठीक है। तो ग्राइंडनेस क्या होता है, ग्राइंडिंग क्या होता है, इसके क्या क्या टाइप्स हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है चित्र बनाना, तो आप लोग फिगर जरूर बनाइएगा।
इसके कितने टाइप्स होते हैं ये भी आपको बताना है, और इन तीनों टाइप्स में से कोई एक आपसे हर साल पूछ लेता है तो पूछेगा भी, तो आप लोग सबसे पहले लिखेंगे ग्राइंडिंग के बारे में थोड़ा, उसके बाद जो आपका पूछा गया उसको आप लोग लिखेंगे, ठीक है। तो जहाँ तक आपका क्वेश्चन हो गया, अब थोड़ा और बचा हुआ है एक दो चैप्टर, उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं। कभी-कभी पूछा जाता है बोरिंग मशीन, ठीक है, बोरिंग मशीन क्या होती है, यह कितने टाइप्स की होती है, तो बोरिंग मशीन के टाइप्स को आपको पढ़ लेना है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। आपका जो लास्ट चैप्टर आता है वहाँ से पूछा जाता है कुछ रासायनिक परीक्षण के बारे में, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा अल्ट्रासोनिक मशीनिंग परीक्षण क्या होता है, ईसीएम क्या होता है, ठीक, ईडीएम क्या होता है, ये सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। एलबीएम क्या होता है, लेजर वाला बीम, और पीएएम क्या होता है, ये सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें आपका यूएसएम पिछली बार पूछा गया था, ईसीएम भी बार बार पूछा गया है, और साथ ही साथ एलबीएम भी पूछा गया है। ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़िएगा। और एक ट्रिक बताते हैं, अगर आपका ईडीएम या पीएएम पूछ लेता है, अगर आप इन तीनों में से कोई पढ़े हैं और आपको पीएएम और ईडीएम नहीं आता है तो आप लोग क्या करिएगा, थोड़ा बना बनाइएगा, उसके बाद जो पढ़े हुए हैं आप लोग वही इन दोनों में भी कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। हो सकता है आपको अच्छा नंबर मिल जाए। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसमें यूएसएम, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका यहाँ से यूएसएम हो जाएगा, ईसीएम हो जाएगा और एलबीएम हो जाएगा, ठीक है। तो इसका करना क्या है, इससे क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये तो पूछ लेगा ये होते क्या है, उसके बाद इसका पूछ लिया जाएगा इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में, ठीक है। इसका पूछ लिया जाएगा आपसे एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज क्या होता है, ठीक है। और रासायनिक मशीन के क्या क्या सिद्धांत होते हैं, ये सभी क्वेश्चन आपका इस चैप्टर से आपका पूछा जा सकता है। और आपका आगे आता है एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके सिलेबस में जुड़ा हुआ है, जिसे आप अपना फर्स्ट चैप्टर बोलते हैं, कटिंग टूल्स के बारे में। वहाँ से भी कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। जैसे कि सबसे पहले ही आपसे पूछ लेगा कि कटिंग टूल आखिर होता क्या है, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले ही आपसे पूछ लेगा कि कटिंग टूल आखिर आपका क्या होता है, कटिंग टूल क्या होता है, इसको डिफाइन कीजिए, ठीक। यह कितने प्रकार का होता है, इसका टाइप सबसे पूछ लिया जाएगा। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो आपका सिंगल कटिंग टूल होता है, single and multi cutting tool, single and multi cutting tools क्या क्या होते हैं, पूरा फिगर सहित ध्यान से सुनिए, चित्र आप लोग जरूर बनाएगा, चित्र सहित आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कटिंग टूल क्या होते हैं, इसके वेरियस टाइप्स कौन कौन से हैं, या आपसे पूछ लेगा कि सिंगल कटिंग टूल क्या होता है, या पूछ लेगा मल्टी कटिंग टूल्स क्या होते हैं, ठीक। कभी कभी आपसे यहाँ और पूछ लिया जाता है कि टूल्स लाइफ क्या होता है, पूछ लेगा टूल लाइफ मतलब औजार की जो आयु होती है उससे आप लोग क्या समझते हैं, ठीक है। और आपके इसी चैप्टर में कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक दिए गए हैं, जैसे डायमंड, थोड़ा आप लोग डायमंड के बारे में पढ़ लीजिएगा और कभी-कभी सिरेमिक के बारे में भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो डायमंड और सिरेमिक के बारे में थोड़ा-थोड़ा पढ़ लीजिएगा। छोटे-छोटे ये सभी टिप्पणी टाइप वाले क्वेश्चंस हैं, ठीक। और हमने आपसे बता ही दिया था कि क्वेश्चन में आपका कटिंग टूल की विशेषता क्या होती है, आपसे हमने पहले ही बताया था, ठीक। तो कटिंग टूल की क्या विशेषता है इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार-बार आपसे पूछा गया एग्जाम में। साथ ही साथ आपका ये भी है कि जो कटिंग टूल होते हैं इसको प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, इसको प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, ठीक है। और आपसे कभी-कभी चक के बारे में पूछता है, जैसे कि आप लोग कह सकते हैं कि कॉलेट चक, ठीक, कॉलेट एंड कम्बिनेशन। इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, पूछा नहीं गया लेकिन हो सकता है इस बार पूछ ले। कॉलेट एंड कम्बिनेशन चक क्या होते हैं, इसको डिस्क्राइब करना है आपको, ठीक है। तो ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। कॉलेट एंड कम्बिनेशन चक क्या होते हैं, इसको एक बार हम फिर से स्क्रॉल डाउन करते हुए चलते हैं। जो क्वेश्चन छूटे हुए हैं आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिए। कॉलेट एंड कम्बिनेशन चक क्या होता है, कटिंग टूल की विशेषता क्या होती है, इसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, डायमंड सिरेमिक क्या होते हैं, टूल लाइफ क्या होती है, किसी भी टूल की, कटिंग टूल की, कटिंग टूल्स होते क्या हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। तो ये सभी क्वेश्चंस हैं, हमने पहले ही बोल दिया कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं। आप लोग शुरू से वीडियो देखे होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा किस टॉपिक को हमने इंपॉर्टेंट बोला है, किसको क्या बोला है। अब जो छूटा हुआ है जिनका वो बस एक बार नोट डाउन कर सकते हैं कि इसके बारे में क्या क्या हमें करना है, ये सब तो हम पहले ही आपको बता दिए, ठीक है। एक बार बस एक छोटा सा व्यू है, आप लोग जल्दी जल्दी नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। अब आपका टॉम, मशीन डिज़ाइन और जो भी सब्जेक्ट है उसका कल वीडियो आपको मिल जाएगा। आप लोग उन सभी क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो अच्छा नंबर आप लोग आसानी से अपने एग्जाम में गेन कर सकते हैं, ठीक है। और पीछे के ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग और आपका एक और था I M E T, उसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने आपको बता दिए हैं, उन सबको आप लोग नोट डाउन जरूर कर लीजिए और तैयारी आप लोग अच्छी प्रकार से कीजिए। एग्जाम डेट आपकी आ भी गई है, कोई चेंजिंग होता है एग्जाम डेट में तो हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचनित सूचित जरूर कर देंगे, ठीक है।